So students, हम लोग पढ़ रहे थे consumer awareness के बारे में है ना, हमारे previous topic में आपको मैंने consumer protection के जो awareness, explanation, needs, ये सारे चीजों के बारे में मैं बता चुकी हूँ है ना, ठीके? आज हम consumer awareness के solution of consumer exploitation के बारे में पढ़ेंगे हैं ना, तो solution of consumer exploitation का मतलब क्या हो जाता है, आपको ये बता दू कि जो भी customer के साथ हमारा क्या हो रहा था, उनके ज़र social हो रहा था, आज हम उनके solution यानि समाधान किस तरह से हम इने दूर कर सकते हैं, उसके बारे में अध्यन करेंगे ठीक है, solution का पहला point है consumer education, consumer education का मतलब क्या होता है कि हमें consumer को क्या करना है, educate करना है, उनको बताना है कि किस तरह का क्या चल रहा है, हमें क्या क्या चीज़ें उनको मालूम होने चाहिए, ठीक है ना, वो सारे चीज़ें हमें बताना चाहिए, जैसे माल लीज़ें उन्हें ये standardized goods हमें ये भी देखना है कि जब भी आप goods purchase करिए तो उसका standard देख करके purchase कीजिए ISI mark, egg mark, hall mark इन सब को देख करके ही आपको समान को purchase करना चाहिए ठीक है ना third है taking cash memo and receipt हम कई बार क्या करते हैं समान लेने तो जाते बेटा लेकिन हम cash memo लेना बोल जाते हैं हम cash memo नहीं लेते हैं तो हमें cash memo लेना और receipt लेना बहुत ज़्यदा जरूड़ी है ताकि कलको अगर हमारे product में कोई problem आता है तो तुरंत हम क्या कर सकते हैं उसको वापस करके समान घर आ करके देखते हैं कोई defective piece निकल गया तो आप वहाँ पर क्या कर सकते हैं तो यह चीज आपके cash memo और receipt के अंतरगत आपके होने चाहिए अगला है not to be learned by the advertisement आप क्या करो advertisement से ज़्यादा attractive मत हो यह हमारा क्या होता है आज हम television या media में जो advertisement दिखता है हम उनमें से बहुत ज़्यादा influence हो जाते हैं तो psychologically हम उसमें से affected हो जाते हैं तो हमें क्या करना चाहिए इस तरह के good purchase नहीं करना चाहिए कोशिश यह रहती है कि हम जितना ज़्यादा हो सके advertisement से बचे ठीक है न हम advertisement जो है वाली चीजे जो है उसकी quality अच्छी नीरी होती है प्राइज भी सही नहीं होती है यह बात आपको जानना जरूरी है ठीक है next to complain collectively अगर customer के साथ किसी तरह का धोखा धड़ी होता है तो customer को चाहिए कि seller या producer के against complain करें तो अगर जब तक आप complain नहीं करोगे तब तक वह सुधरेगा कैसा है न इसलिए आपको complain आपके लिए क्या होना चाहिए collectively complain आनी चाहिए जिससे क्या हो सकते आप सुधर सको तो complain करें ताकि producer और seller जो हैं वह सुधर जाएं दुबारा वह गलती ना करें 6 पॉइंट है to verify the expiry date आप जब भी प्रोड़ेक्ट पर्चेस करते हो तो it is your responsibility to check the expiry date आप चेक कर लो कि कब इसका expiry date है क्योंकि expiry date चेक करना आपकी काम है तो कल आप जब भी आप आते हो तो एक तो दुकानदर को भी पता होना चाहिए पता चला वह expiry date का समान आपको दे रहा है आप ने देखा और उसके बाद फिर आप कस दुकानदर को बोलिए ताकि वह भी क्या कर सके उस चीज़ को समझ सके कि आपको समान दे दिया है उन्हें मालूम भी नहीं है कि इस प्रोड़क का एक्सपारी डेट निकल गया है तो इस यूर्स ड्यूटी दाट यूफ तो यह सारी चीज़ें हमें बताना जरूरी हो जाता है ठीक है तो आपकी यह प्रोड़क के कारण आपको कम खाना मिलता है फूड इस्ट्रफ जो है वह वह आपको बचना है तो यह चीज़ आपको करनी ही पड़ेगी ठीक है नेक्स्ट है कंजूमर मुमेंट्स अब हम क्या देखना चाहते हैं कि कंजूमर्स का जो मुमेंट्स होता है कि वह कभी कभार क्या होता है दिस्साटिस्वाइड होता है वह आपसे दिस्साटिस्वाइड नहीं होता है तो यही कारण हो जाता है कि दिस्साटिस्वाइड के कारण आपको कम खाना मिलता है फूड स्टफ जो है वह उसकी कमी हो जाती है होडिंग ब्लैक मार्केटिंग अडल्टरेशन य कि क्या हो सके कि जो customer जो है customer की जो problem से उसको सुना जा सके production में control किया जा सके distribution price supply यह सारे चीजों को सही तरीके से किया जाए ठीक है ना तो in 1976 weight and standard measure हमने क्या क्या 1976 में weight and standard measurement का act पास किया जिसके माध्यम से हमने यह दिया कि सही नापतौल करके समान दिया जाना चाहिए ठीक है और उसके बाद फिर 1986 में हमने consumer protection act पास किया government of India ने consumer protection act से आपका तात पर यह कया है बिटा कि जैसे माल लीजी हम क्या करते हैं कोई भी शिकायत होती है जैसे माल लीजी हमनों की जो शिकायते होती है माल लीजी कोई crime कर गया ठीक है ना अगर crime कर जाता है तो फिर आप क्या क time then you we should go to the police we have to inform the police बट अगर कोई any producer and manufacturer exploit you then you don't know where you are giving your complaint and where you go आपको यह समझ में नहीं आता है कि हम जाएं कहां और कहां हमें हरी शिकायत दर्ज हो तो इसलिए सरकार ने 1996 में customer के protection के लिए वो भोगताउं संद्रक्शन के लिए धाराएं बनाई और इस धारा जो है वो आपक कोपरा के नाम से famous है COPRA कोपरा दिख रहा होगा आपको यह जो कोपरा है यह आपके लिए बनाया गया है कि consumer protection act जो है वो बनाया गया है जिसमें हम जो इस तरह का जो producer के द्वारा या manufacturer के द्वारा customer को जो गलत वेभार किया जाता है तो उनका solution किया जा सके ठीक है ना तो immediately आ पहला है कि तीन तरह का three-tier judiciary system होता है यह कोपरा जो है एक district में और फिर एक state label में और एक क्या हो जाता है national label पे तीन जगह पर आपकी समझ्यों का समाधान किया जाता है okay you are giving your complaint to the different label of the complaint so first is the district level district label पे आप कहां जाते हो if you have complaint up to the 20 lakhs अगर बीस लाख रुपए तक कि अगर आपके समान के साथ कोई गलत बभार होता है तो आप district label पे जा करके क्या कर सकते है शिकायत कर सकते हैं ठीक है ना next label आपका बताया जा रहा है कि अगर मान लीजिए आपका जो शिकायत है वो बीस लाख से ज्यादा लेकिन एक लाख एक करोड तक है बीस लाख से ज्यादा more than 20 lakhs but one lakh to one lakh 20 lakhs to one lakh के between अगर कोई आपके शिकायत है तो उसे आप कहां जाओगे complaint लेकर के आप पहुँचोगे state level court पर ठीक है ना जहां पर आपकी शिकायत सुनी जाएगी और अगर मान लीजिए एक करोड से जादा more than one करोड then you go to the national level ठीक है तो यह तीन लेबल पर आपके होते हैं जिसमें आपको क्या बताया गया कि डिस्टिक लेबल पर शिकायत 20 lakh तक की शिकायत है तो आप 20 lakh रुपे तक का अगर आपके समान के साथ कुछ दोका धड़ी हुआ है तो go to the district level court second अगर 20 30 lakh से जादा लेकिन एक करोड तक की हुई है तो go to the state level court और अगर माल लीजे एक करोड से जादा हुआ है तो फिर यो go to the national level court understand तो there are three type of jurisdiction तीन तरीके से आपका नयाय हो सकता है अगर आपके साथ किसी तरह की कोई धोखा दड़ी हुई है तो ठीक है ना अब production act जो हो रहा है consumer movement हमारे भारत देशों में जो है आपका हो जा रहा है तो कई तरह के department of consumer awareness है जो की government के द्वारा launch किया गया है उसके माध्यम से हम लगों को जागरू कर रहे हैं और in India 24th December is celebrated as the national consumer day हम हमारे देश में national consumer day 24th December को celebrate करते हैं जैसे suppose करो इसको celebrate करने का main purpose क्या होता है बटा देखो आप सारा साल कैसे भी रहो लेकिन आपका जब भी बड़े रहता है तो you are very excited and very happy चूंकि आपको लगता है कि आज मेरा दिन है because that day was your birthday तो ये कहा गया है कि ये consumer day या हमारे देश में कई तरह के जो days मनते है और फ्लैग डे और कई तरह के जो day मनता है तो वो day बनाने का main purpose ही है कि भले आप साल भर नहीं लेकिन किसी एक दिन तो आप उस चीज़ को जानोगे तो consumer day में भी हमारा यही है कि साल भर भले आप अधिकार और responsibilities, duties, rights के बारे में कुछ ना जानो लेकिन कम सकम 24 December को at least आप याद तो करोगे कि आज हम भुगताओं के लिए क्या बना है दिन बना है ताकि हमारे साथ किसी तरह का कोई exploitation ना हो सके ठीक है ना तो यही कारण है कि हमारा national consumer day जो है वो 24 December को हर साल मनाया जाता है ठ करने की कोशिश करते हैं कि customer जो है वो जादा से जादा मातरा में क्या हो अवेर हो ताकि उन्हें हर चीज के बारे में जानकारी मिलनी चाहिए ठीक है ना यह सारे जो है आपके क्या है customer के movement के लिए या उनके protection act बनाया गया गया सबसे जो important thing है वो है कि customers को अपने अधिकार और करतव के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए कि which type of rights and duties we are given to them आपका क्या होता है कई बार हमारे हमें जैसे मालो पता ही नहीं होता है कि हमारे लिए इतने सारे rules regulations laws बने हैं और हम क्या करते हैं continuously producers से के जो cheating है वो हम सहते जा रहे हैं because we don't know what is the step what is our next step हम आगे क्या करेंगे यह हमें पता ही नहीं होता है तो इसलिए you should know that what is your rights and duties the first right is the right to safety हर customer को यह अधिकार होता है कि वो अपने जो product से related जो safety है वो उनको मिलनी चाहिए वो हर तरह का किसी तरह का बड़ा रिक्स उसको ना लेना हो जैसे suppose करो कुकर अपन खरते हैं आपने कुकर पर्चस करके लाया तो आपको यह पता होना चाहिए कि यह कुकर जो है वो आपकी life की safety करेगा ऐसा नहीं कि ब्रस्ट हो गया और company safe you यह safety की ध्यान रखना उनके लिए manufacture company के लिए होता है ठीक है ना कोई electric का समान हो गया मालो आपने use क्या प्रेस ही ले लीजिए iron अचानक आपको current लग गया तो कहने का मतलब होता है कि यह जो है producer को चाहिए कि वो safety का ध्यान रखे यह आपका पहला अधिकार है दूसरा है दो चीज़ तो must होती है एक manufacturing date और next is the expiry date फिर तीसरा जो है वो कौन सी company ने manufacture किया है उसका पूरा पता नेम एड्रेस सब होनी चाहिए ठीक है ना mostly जैसे baby foods हो जाता है या medicine होता है उसमें आपका लिखा ही रहता है कि क्या क्या है कितना dose देना है क्या करना है क्या नहीं तो यह सारे चीज़ है यह सिफ आपको मैं baby foods या medicine के बारे में ही बाता रही हूं all things also we have to take washing आप cloth washing करते तो detergent powder पर भी लिखा होता है कि किस type के cloth के लिए है कोई woolen cloth के लिए separate आपका अलग आपका आजाता है easy वगर आजाता है soft कपड़े के लिए लगाता है hard कपड़े के लिए लगर आजाता है तो यह भी आपका instruction होता है तो हर चीज़ में each and every goods they need to give the all information about that ठीक है ना यह चीज़ आ अधिकार ने क्या किया आपके लिए कई तरह के laws पास के कि what is the laws of you and which type of laws you follow for the protection तो यह आपके rights के प्रोटेक्शन के लिए दिया गया तो यह सारे information आपको होनी चाहिए okay now third is the right to choose चुनाव का अधिकार आप कभी भी कोई समान खरीदने दुकान जाते हो तो आपको पूरी तर अधिके से देख सकते हो चूज कर सकते हो if shopkeeper refuse you don't touch it don't see that तो आप इसका complain कर सकते हो क्योंकि आपका पूरा अधिकार है वह यह आप उन्होंने दो समान दिखा दे दो महीं आपको लेना है बिल्कुल नहीं आप स्वतंत्र हो समान चूज करने के लिए ठीक है ना तो यह कर देखने का बार बार देखने का पूरी तरह से अधिकार हो जाता है ठीक है ना इसके लिए कोई भी आपको मना नहीं कर सकता है कि आप इसको देखिये नहीं आप इसको पकड़िये नहीं ठीक है ना यह चीज आपको अधिकार में आता है ठीक है इसके बाद आपका क्या हो आते हैं आप उसमें किसी तरह का कोई अगर गलत हो जाता है तो इसको रेड्रेसर करना सुधारने की जिम्मेदारी आपकी हो जाती है ठीक है ना जैसे माल लीजिए आपका कोई तवित खराब हुआ है आप डॉक्टर के पास चलेगे मालो आपको गले का प्रॉब्लम हो रहा ह है तो भी आप शिकायत कर सकते हैं कि भई हम जिसके पास गया है वो डॉक्टर हमारा प्रॉपरली ट्रेटमेंट नहीं कर रहा है या फिर सपोस्ट करो ले दे करके उसने आपका गले का कोई ऑपरेशन ही कर दिया लेकिन ऑपरेशन करने के बाद आपका ऑपरेशन गलत तो भी आप केस दायर कर सकते हो उस डॉक्टर के अगेंस्ट में कि वह यह हमारा जो यह प्रॉबलम था तो उन्होंने इसका सई धंग से ट्रिटमेंट नहीं किया या फिर कई तरह के हॉस्पिटल वगर जाते हैं तो हॉस्पिटल में भी कई तरह के पेसेंट के साथ नगल होता है ठीक है तो यह आपके फोर राइट्स जो है वो कंजुमर को मिले हुए हैं और इन राइट्स का यूटिलाइज करना कस्टमर का या कंजुमर का खुद का काम होता है इफ यह आपको किसी चीच के अधिकार मिलते हैं तो वहाँ पर आपके कुछ दाइट भी होते हैं उन चीच को देख लीजिए पहला है तो टेक बिल रिसिप्ट गैरेंटी कार्ड आप कभी भी कोई समान खरीते हो तो बिल लेना और गैरेंटी कार्ड लेना भूलना नहीं है यह आपकी जिम्मेदारी है आप पता चला धरबड़ी में समान खरीत कर ला और बाद में बोले मुझे तो इसने बिल नहीं दिया या फिर हमें तो गैरेंटी कार्ड नहीं दिया तो यह इस समय आप गलत हो दुकान-दार नहीं क्योंकि हो सकता है दोगांदार देना भूल गया तो यह आपकी रस्पॉंसिबिलिटी थी यह आपकी डुट्ई थी थी तिना कि आप उनसे बिल और रेसिप्ट मांगते हैं सेकेंड तो इंक्रीज और डिक्रीज दा कंजप्शन सेकॉर्डिंग टू दा सप्लाइब दा कमोडेटी आपके पास वह अधिकार होता है कि कंजप्शन को आप जैसा चाहो उसको बढ़ा सकते हो जब चाहे उसको कम कर सकते हो ठीक है ना third है to have the knowledge customer protection के लॉस के बारे मैं जनकरी रखना आपकी जिनमेदारी है कि आपको क्या क्या protection मिला हुआ है next to discourage black marketing smuggling black marketing जो होता है इनको आप प्रोसाहित मत कीजिए ठीक है अगला है one must complain about the actual problem आपको जो वास्तों में problem है जैसे product के price को कम करवाना है या किसी seller ने आपके साथ कोई cheating कर दिया है तो इन सब चीजों को का complain करना आपका है अगर आप complain नहीं करते हो तो यह आपकी fault है और last point बता जारा है कि whenever you are purchased the goods you have to check out the ISI mark, egg mark, wool mark, hall mark, FPO यह सारे mark आपको होना जरूरी है चेक करना अगर आप check नहीं करते हो और घर आने के बाद अगर उस product में किसी तरह का कोई defect निकलता, कोई damage निकलता है तो they are not responsible for that because it is your duties to check out that tradmarks ठीक है यह चीज आपको बोला गया है तो यह सारे जो है वो आपके consumer के protection के लिए और उनके जो exploitation हो रहे हैं उनको दूर करने के लिए इतने सारे चीज़े किये गए हैं ठीक है ना तो आपको क्या चाहिए कि आप हर हाल में देखे कि आपको किस तरह से समान दिया जा रहा है किस तरह का exploitation आपके साथ हो रहा है consumer की exploitation है उसको आप किस तरह से complete कर सकते हो और कोशिश यह करिए कि यह सारी जो systems है वो जादा expensive ना हो और धेरे धेरे आपके हो जाए कम समय पर आपको जब चर्वत पढ़ता consumer को क्या करना चाहिए कभी-कभी advocate यह जो वकील है उनकी भी सहयता लेनी चाहिए समय समय पर आप अपना registration कराते रहें कोट से पता करते रहें कि कोई rules regulation चेंज तो नहीं हुआ है हमारे लिए तो यह सारे चीजे जो है government ने आपको सुविधाय प्रदान कर रखी है जिसको आपको अच्छी तरीके से अपनाना है और आपको यह यूज करना है ठीक है students तो यह पूरा chapter आपका क्या हुआ consumer awareness के बारे में था जो कि आपको बताया गया है ठीक है ना आपके consumer awareness मतला आप समझी गया होंगे कि जहां पर आपको आपके rights और duties के बारे में बताया गया है आपके साथ किसी तरह का कोई exploitation ना हो इसके बारे में बताया गया है और यह जो act 1986 के तहत आप अपनी शिकायतों को दर्ज कर सकते हो ठीक है ना तो that's all for your this chapter ओके